जन्तपत में पुलिस लाइन इस्थित शिव मंदिर प्रांगण में जुलादिकारी चंद्र भूशन सिंग वा एससपी विनित जॉयसवाल सहित जन्तपत के सभी आलाधिकारियों ने कावण शिवेर संचालकों के साथ बैठकर आविश्यक दिशा निर्देश दिये कावण शिवेर संचालकों और सम्दित ग्रांप्रधानों को जुछलादिकारी चंद्र भूशन सिंग और एससपी विनित जॉयसवाल के नित्रतव में एक गोस्टी का ऐज़न किया गया जिसमें कावण शिवेर संचालकों को श्रापत आविश्यक दिशा निर्देश दिये प्रणने शाथ संसे प्रॉप्ते दिशा निर्देश दिये गये जरादिकारी चंद्रीफ बूशर सिंग में मौजूद सभी अधिकारियों अपने बची हुई तैयारे को जल्द पूरी करें और रिपूर्ट बना कर प्रिशासन को सौंपे मुखे चुकित्सा अधिकारी डक्टर महावीर सिंग फॉजदार ने बताया गंग नहर की पट्री पर आइस्था ही चुकित्सा किंड्र बनाये जाएंगे और चुकित्सा किंड्रों पर सभी सुविधाओं का धियान रखा जाएगा जिसकी जरूरत कावडियों को पढ़ती ह मुखे चुकित्सा अधिकारी डक्टर महावीर सिंग महावीर सिंग फॉजदार ने आगे बताया कि हमने 24 एंबुलेंस कावड यात्रह के लिए रिजर्व कर रखी है जिनकी इहां जरूरत पड़ेगी वहां पर तुरंत पहुंचाया जाएगा सीम उने बताया कि उनके पा देखिए जनपत मुझफवा नगर में आगामी कावड तेवहार की तैयारियां हर इस तर पे की जा रही हैं उनी तैयारियों के क्रम पे आज जिला प्रशासन और पुलिस की द्वारा सभी जो हमारे कावड शिविर के आयोजक हैं और रास्ते में पढ़ने वाले गाउं के प्रधान हैं उनकी एक मीटिंग बुलाई गई थी और जितनी भी समस्याएं हैं वह उनको उनसे अवगत करा दिया गया है और जो भी दिशा निरदेश हैं, शाटन की ओर से या प्रशासन की ओर से उनको भली भाती अवगत करा दिया है, जिनमानकों के अनुसार इस पूरे शिविर का और यातायात विवस्था का आयोजन होगा उनको बता दिया गया है इसके उपरांथ हमारे जो सेक्टर और जोनल मजिस्टेट्स हैं और सेक्टर और जोनल पुलिस अधिकारी हैं उनकी भी एक समनवे गोश्थी यहां पर आयोजित की गई है जिससे की जो तैयारियां हैं वो सुचारू रूप से चले और हम आश्वस्थ करते हैं कि बहुत ही अच्छे तरीके से और सकुषलता से उस पूरे यात्रक हम संपन्न कराएं अब तैयारियां लगबग अंतिम चरण में हैं और सभी अधिकारियों द्वारा लगतार इस्थली निरिश्ड किया जा रहा है पुलिस सेवं प्रशासनी का धिकारियों द्वारा भी कुछ जहां पे कमिया रहे गई है सभी विवागों को अवगत करा दिया गया है और लगभग सभी विभागो द्वारा काम तेजी से चल रहा है देखिए परियाब संख्या में पुलिस, P.A.C, R.A.F, बार राहत दल इस प्रकार की जो फोर्स बाहर से मंगाई जा रही है शीगर ही उनका जनपद में आगमन होगा और उन सभी की डूटियां लगाई जाएंगे